durg जिले के आदतन निगरानी व गुंडा बदमाश और हिस्ट्री शीटरों को चुनाव के पहले जिले से बाहर करने दुर्ग पुलिस सभी सक्रिय बदमाशों की सूची तैयार कर रही है। इनमें वे बदमाश भी शामिल हैं जो जेल में बंद हैं, जिसमें आदेश होते ही जिले के बाहर किया जाएगा। आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर जिला प्रशासन भी अब अपनी तैयारियां करना शुरू कर दिया है। जिले के सभी थाना व चौकी प्रभारियों को इस संबंध में निर्देश दिया गया है, जिसके बाद सभी थाना व चौकी की टीम अपने अपने यहां के हिस्ट्री शीटरों की कुंडली तैयार कर रही है। वहीं करीब 150 बदमाशों पर जिला बदर की कार्रवाई की जा सकती है। इसमें मारपीट और लूट करने वाले आदतन अपराधी के अलावा पुराने सटोरिये और कबाड़ी के कारोबारी भी शामिल हैं, जिसके चलते सभी थाना व चौकी से जिला बदर का प्रकरण तैयार कर उसे durg एसपी के पास भेजा जाएगा। वहीं एसपी शलभ सिन्हा ने सभी प्रकरणों को देखकर उसे durg कलेक्टर पुष्पेंद्र कुमार मीणा के पास भेज कलेक्टर के आदेश मिलते ही बदमाशों को जिला बदर किया जाएगा। इस संबंध में durg एसपी शलभ सिन्हा ने बताया कि आदतन गुंडे बदमाशों को जिला बदर करने की कार्रवाई की जा रही है ताकि बदमाशों को चुनाव से पहले जिला बदर किया जा सके। अब तक 15 बदमाशों पर जिला बदर की कार्रवाई की जा चुकी है। बाकी थानों से भी आदतन गुंडे बदमाशों का लिस्ट मंगाई गई है।
जिला बदर की कार्रवाई जो है वो एक निरंतर प्रक्रिया है। ये जो भी जिसके विरुद्ध भी ज़्यादा शिकायतें रहती हैं, ज़्यादा अपराध रहते हैं, जिसको बार बार मौका देने के बाद भी जो नहीं सुधर पाता है, उसको फिर प्रशासन के माध्यम से मिलकर कलेक्टर साहब के द्वारा एक आदेश जिला बदर का निकाला जाता है, जिसके लिए प्रॉपर एक प्रक्रिया है। वो प्रक्रिया काफ़ी दिनों से चल रही है। पहले भी पाँच छः लोगों के केस में सुनवाई चल रही है और आगे भी हम लोग काफ़ी लोगों का को चिन्हांकित कर चुके हैं, जिनको जिला बदर के लिए हम लोग आवेदन देंगे और प्रयास करेंगे कि उनका जिला बदर का आदेश चुनाव से पहले निकल जाए, ताकि चुनाव के समय ये लोग कोई डिस्टर्बेंस पैदा ना करें। अभी एग्जैक्टली तो बताना मुश्किल है, लेकिन अभी पहले पाँच लोगों का चल रहा था, अभी दस लोगों का और हम लोगों ने नाम खोला है। इसके अलावा अलग अलग थाना प्रभारियों को भी निर्देशित किया गया है, तो और भी ये संख्या बढ़ सकती है।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.